बुलंदशहर में एमएलसी चुनाव में वोट डाले जा रहे हैं। दोपहर 12 बजे तक बुलंदशहर में करीब 12 फीसदी मतदान हुआ था और 24 फीसदी शिक्षकों ने मतदान किया था। तो बुलंदशहर की एक खबर आपको बता रहे हैं, वोटिंग जारी है। आज शाम पाँच बजे तक वोट डाले जाएंगे। मतदान जारी है और कोविड का खास ध्यान दिया गया है।
परसेंट मतदान अभी तक हो चुका है। तस्वीरें दिखाना चाहेंगे। तमाम गवर्नमेंट की गाइडलाइंस को फॉलो कराते हुए यहाँ पर मतदान का प्रयोग करने लोग पहुँच रहे हैं। सभी के हाथ में देख लीजिए आइडिया है। तमाम जो लोग हैं वो मास्क का प्रयोग कर रहे हैं, बाहर सैनिटाइज़र भी रखवाए गए हैं और जो पुलिस है पूरी तरह से यहाँ पर मुस्तैद दिखाई दे रही है। तकरीबन चालीस हज़ार मतदाता हैं जो अपने मत का प्रयोग यहाँ पर करने वाले हैं, जिनमें से चौंतीस हज़ार के आसपास स्नातक हैं जो ग्रेजुएट वोटर्स हैं और तकरीबन चार हज़ार जो टीचर्स वोटर हैं वो यहाँ पर हैं। तीस स्नातक के यहाँ पर कैंडिडेट्स हैं जिनको यहाँ पर वोट देने के लिए हैं लोग पहुँचे हुए हैं और तकरीबन 18 ऐसे टीचर्स हैं जो इस फाइट में खड़े हुए हैं, एमएलसी के चुनाव के लिए खड़े हुए हैं, जिनको ये वोट देने के लिए पहुँचे हैं। बातचीत करके थोड़ा समझने की कोशिश करें। क्या नाम है?
रीता सिरोही।
अपने मत का प्रयोग करने आए हैं।
यस, तो मैं BK senior secondary school Jahangirabad से हूँ और मैं आज अपने मत का प्रयोग कर रही हूँ और मुझे गर्व है, मैं एक शिक्षक हूँ।
क्या नाम है?
नमस्कार सर, अ, मेरा नाम डॉक्टर एस पी गुप्ता है और मैं A B S I T college of engineering Ghaziabad में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ।
नमस्कार। एस पी गुप्ता जी।
मैं पिछले चौदह साल से मैं टीचिंग प्रोफेशन में हूँ और ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात है कि आज ये टीचर्स के लिए एक इलेक्शंस का फॉर्म है जिसमें हमारे लिए, हमारे अधिकार के लिए भी बातें रखी जाएं, तो हमारे ही मत से, टीचर एसोसिएशन से ही कोई टीचर्स खड़े हों जो हम लोगों की परेशानियों को भी समझें।
तो सभी लोगों का यह भी कहना है कि जो मतदाता हैं वो अपने मत का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि कहीं ना कहीं शिक्षक हैं, लिटरेट लोग हैं, अगर अपने मत का प्रयोग नहीं करेंगे तो आम लोगों पे भी गलत मैसेज जाएगा। यदि हम पढ़े लिखे लोग ही आगे नहीं आएंगे, मत को नहीं समझेंगे, तो कैसे आम लोगों तक हम ये मैसेज पहुँचाएँगे कि लोकतंत्र में मत का कितना महत्व है। बुलंदशहर से कैमरा पर्सन जीशान के साथ Sameer Ali, R nine T V, Uttar Pradesh.